हेलो फ्रेंड्स और welcome back to my channel. आज आपसे बहुत ही इजी टेस्टी हेल्दी नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप सभी की रिक्वेस्ट पे ये रेसिपी लेके आई हूँ, देखते ही डेफिनेटली ट्राई करने वाले हूँ। तो यहाँ जो ऑरेंज वाली मसूर दाल होती है ना, बस उसे मैंने सोक कर लिया था और अच्छी तरह से मैंने इसे वॉश कर लिया है। तीन से चार घंटे सोक करना इनफ होता है। दो कप मैंने यहाँ मसूर दाल ली है। सोक मसूर दाल को हम डाल देंगे मिक्सी जार में, सारी की सारी मैंने डाल दी है। साथ ही में हम इसमें डालेंगे अदरक। अदरक के चार से पाँच टुकड़े डाले हैं। तीन से चार मैंने हरी मिर्च डाली है और इसे बिना पानी के सबसे पहले पीस लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे बिना पानी के ही पीसा है। अगर आपको लगे तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक करें। अब जो कप से मैंने मसूर दाल लिया था, सेम वही कप से मैंने आधा कप यहाँ सूजी ले लिया है। बारीक वाली सूजी है इसलिए मैं डायरेक्टली ऐड कर रही हूँ। मोटी वाली है तो आप दाल के साथ ही पीस लेना। अब इसमें हल्दी और नमक ऐड करेंगे और बच्चों को पसंद आए करके इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स एक एक चम्मच। इसका स्वाद भी बढ़ा देता है और बच्चों को ये स्वाद बहुत पसंद आता है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप। अब सूजी डाली है तो दस से पंद्रह मिनट के लिए मैं इसे सोक करने रखूँगी ताकि अच्छी तरह से फूल जाए। तब तक हम यहाँ कुछ वेजिटेबल्स चॉप कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ दो सौ ग्राम के आसपास पनीर ले लिया है। पनीर के मैं छोटी-छोटी इस तरह से क्यूब्स कट कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से आपको क्यूब्स कट करने हैं और एक बोल में मैं इसे ऐड कर रही हूँ। और साथ ही में मैंने यहाँ लिए हैं green, red and yellow bell peppers और इसको भी मैं ऐड करूँगी। आप इसमें स्वीट कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं बॉईल किया हुआ। एक चम्मच ऑरिगेनो, एक चम्मच चिली फ्लेक और तीन चम्मच मैं यहाँ शेजवान चटनी ऐड कर रही हूँ। शेजवान चटनी की रेसिपी अगर आप देखना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करिएगा। चार बड़े चम्मच मैंने इसमें मायोनीज़ ऐड कर लिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। तो हमारी जो स्टफिंग है ये भी रेडी है फ्रेंड्स। देख सकते हैं कितनी बढ़िया और टेम्पटिंग लगती है। बच्चे आजकल घर पे हैं, ऐसी रेसिपीज़ आप बनाएं जो झटपट भी बन जाती है और टेस्टी भी लगती है। चलिए बैटर चेक कर लेते हैं। तो अच्छी तरह से सूजी भी फूल गई है, दाल भी अच्छी तरह से सेट हो चुकी है। इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आप देखें, मैं थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ, थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है इसलिए, ताकि ये इवनली स्प्रेड हो। तो मैंने यहाँ लगभग तीन से चार बड़े चम्मच पानी ऐड किया है। अब इसे बनाना कैसे देख लीजिए। तो यहाँ मैंने ले लिया है फ्रेंड्स सैंडविच मेकर। इस पर मैं बटर अप्लाई कर रही हूँ। दोनों साइड आप अच्छी तरह से बटर अप्लाई करें। फिर जो दाल वाला हमारा जो बैटर था इसे मैं इवन स्प्रेड करूँगी, थोड़ा पतला ही स्प्रेड करिएगा। और जो स्टफिंग हमारी थी वो स्टफिंग हम बीच में इसको अच्छी तरह से भर भर के ऐड करेंगे। और मैं यहाँ मोज़रेला चीज़ का यूज़ कर रही हूँ, आप प्रोसेस चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। और ऊपर से हम फिर से बैटर लगा लेंगे इस तरह से।
बहुत ही आसान ये रेसिपी है, टेस्टी है, बिना ब्रेड की ये सैंडविच सभी को बहुत पसंद आई मेरे घर में। अब मैंने थोड़ा सा पानी से हाथ गीला करके ऊपर का लेयर भी फ्लैट कर लिया है और इसे आप बंद कर लेंगे और साइड से जो भी एक्सेस निकले ना तो वो आप पहले ही निकाल दें और लो फ्लेम पे इसे उलटते पलटते हुए अच्छी तरह से सेकें। ये सैंडविच मेकर आपको आराम से ऑनलाइन भी मिल जाएगा, लोकल मार्केट में भी मिल जाता है और इसमें बहुत ही क्रिस्प बनती है हमारी रेसिपी, इसलिए मैं ये प्रेफर करती हूँ। तो देखिए हमारा जो बिना ब्रेड का सैंडविच है वो बनके रेडी है। बहुत ज़्यादा हेल्दी, टेस्टी और बच्चों को पसंद आने वाली ये रेसिपी, ये देखिए कितनी बढ़िया। और मैंने इसे ना पेपर प्लेट पे ही सर्व किया है ताकि वो एकदम ऐसे लगे कि स्ट्रीट स्टाइल हम सैंडविच एंजॉय कर रहे हैं और इसका टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब था, मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आया। तो बिना ब्रेड के आप इस तरह से सैंडविच बनाएं, बच्चों को खिलाएं। चीज़ अवॉइड करना चाहते हैं तो अवॉइड कर सकते हैं, तो आपके हिसाब से आप इसमें कोई भी स्टफिंग डाल के एंजॉय कर सकते हैं। चलिए मैं तो जा रही हूँ मेरे बेटे को ये खिलाने, वो अभी जस्ट स्कूल से आया है और उसको बहुत पसंद आई ये रेसिपी। आप भी ट्राई करें और आपके फीडबैक देना ना भूलें। तब तक के लिए like, share and subscribe. Till then take care, bye bye.